उजास, प्रवेशिका, भाग तीन। उजास, ये एक प्रवेशिका पुस्तक है, जिसका निर्माण राष्ट्रीय साक्षरता केंद्र प्रकोष्ठ सीएनसीएल राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद NCERT द्वारा किया गया है और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सीआईईटी द्वारा किया गया है। ये प्रवेशिका पुस्तक पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के असाक्षर लोगों को साक्षर करने के लिए बनाई गई है। इसमें बुनियादी साक्षरता, भाषा, संख्या ज्ञान और महत्वपूर्ण जीवन कौशल, क्रिटिकल लाइफ स्किल्स विषयों को सम्मिलित किया गया है। और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सीआईईटी द्वारा किया गया है। उजास, प्रवेशिका, भाग तीन, अध्याय आठ, Musibten kaisee-kaisee, पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे से दो सौ सात तक। इसमें हम जानेंगे Jab dharti kaanpi, धारिता का मापन करना, मिलीलीटर, लीटर और गुणा और भाग से जुड़ी दैनिक जीवन की समस्याएँ हल करना। मेरी किताब, मेरा नाम, रिक्त स्थान। इस रिक्त स्थान में आपको अपना नाम लिखना है। मेरा पता, रिक्त स्थान। यहाँ पर आपको अपना पता लिखना है। मेरा मोबाइल नंबर, रिक्त स्थान। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है। पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे और एक सौ सत्तानवे। पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे। यहाँ पर लिखा है, बातचीत के लिए। आम बोलचाल की भाषा में आपदा का मतलब भारी मुसीबत है, ऐसी मुसीबत जो अचानक ही आ जाए। दिए गए चित्र में किस तरह की मुसीबतें या आपदाएँ दिखाई गई हैं? क्या आपने कभी ऐसी आपदा का सामना किया है? इन दोनों पृष्ठों पर चार विभिन्न आपदाओं के चित्र हैं। पहला चित्र सूखे का है। इसमें महिलाएँ एक पंक्ति में सिर पर मटके रखकर जा रही हैं।
साथ ही एक अन्य महिला हाथ में लाठी लिए और कमर पर मटका रखे जा रही है। पास ही कैक्टस का एक पौधा है। दूसरा चित्र बाढ़ का है। यहाँ पर एक बैलगाड़ी पानी में जा रही है। इस बैलगाड़ी पर एक वृद्ध, एक महिला, एक बालक और एक व्यक्ति बैठे हैं। साथ ही एक व्यक्ति सिर पर टोकरी रखकर पानी में जा रहा है। यहाँ पानी में डूबी हुई एक झोपड़ी भी है। तीसरा चित्र आग लगने का है। यहाँ पर एक घर में आग लगी है। आग को दमकल कर्मचारी बुझा रहे हैं। चौथा चित्र भूकंप का है। इसमें एक बिल्डिंग तहस नहस हो गई है, जिस पर कुछ व्यक्ति बचने की गुहार लगा रहे हैं। कुछ व्यक्ति घायलों की मदद कर रहे हैं। राहत कर्मचारी सीढ़ी द्वारा भूकंप पीड़ितों को सुरक्षित उतार रहे हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ अट्ठानवे, अध्याय आठ, Musibten kaisee-kaisee. यहाँ लिखा है, हम सीखेंगे धारिता का मापन करना, मिलीलीटर, लीटर, गुणा और भाग से जुड़ी दैनिक जीवन की समस्याएँ हल करना। देखिए और पढ़िए। इस पृष्ठ पर चार चित्र हैं। पहला चित्र आग का है, जिसमें दमकल कर्मचारी आग को बुझा रहे हैं और इस चित्र के नीचे लिखा है आग। दूसरा चित्र बाढ़ का है, जिसमें लोग सुरक्षित स्थान की तरफ़ जा रहे हैं। इस चित्र के नीचे लिखा है बाढ़। तीसरा चित्र भूकंप का है, जिसमें राहत कर्मचारी लोगों को बचा रहे हैं और चित्र के नीचे लिखा है भूकंप। चौथा और अंतिम चित्र एक रेल दुर्घटना का है। इस चित्र में राहत का काम चल रहा है। राहत कर्मचारी लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल रहे हैं और चित्र के नीचे लिखा है रेल दुर्घटना। पृष्ठ संख्या एक सौ निन्यानवे। इस पृष्ठ पर चार चित्र हैं। पहला चित्र एक एंबुलेंस वाहन का है। इसमें दो व्यक्ति एक मरीज़ को एंबुलेंस में डाल रहे हैं। साथ ही एक महिला खड़ी है और चित्र के नीचे लिखा है एंबुलेंस।
दूसरा चित्र एक दमकल वाहन का है। इस चित्र के पास एक दमकल कर्मचारी खड़ा है और चित्र के नीचे लिखा है, दमकल। तीसरा चित्र भगदड़ का है। तीसरा चित्र भगदड़ का है। इस चित्र में कुछ व्यक्ति इधर से उधर भाग रहे हैं और चित्र के नीचे लिखा है भगदड़। चौथा चित्र राहत शिविर का है। इसमें राहत शिविर में कुछ लोग हैं और एक डॉक्टर मरीज़ का परीक्षण कर रही है और एक डॉक्टर मरीज़ की जाँच कर रही है। चित्र के नीचे लिखा है, राहत शिविर। शिक्षक निर्देश। चित्र के नीचे लिखे शब्दों को अंगुली रखकर पढ़वाएँ। सहभागियों से चित्र के नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ने के लिए कहें। अलग-अलग आपदाओं के बारे में सहभागियों के साथ चर्चा करें। उनके अनुभव जानें। पृष्ठ संख्या 200 मिलकर पढ़िए। Jab dharti kaanpi. मेरा नाम जसमा है। मैं गुजरात के कच्छ इलाके में रहती हूँ। बात तब की है जब मैं 11 साल की थी। अचानक ज़मीन तेज़ी से हिलने लगी। सब लोग घबरा गए। कुछ ही समय में हमारा पूरा गाँव मलबे का ढेर बन गया। हमारे कपड़े, बर्तन, खाना सब कुछ मलबे में दब गया। बहुत सारे लोगों को चोटें भी लगीं। डॉक्टरों की टीम ने गाँव वालों की मदद की। उनकी मदद से लोग ठीक होने लगे। ठंड का महीना था। इतनी ठंड में घर के बाहर रहना कठिन हो रहा था। ठंड और डर के मारे नींद नहीं आती थी। यही डर रहता कि कहीं फिर से भूकंप आ गया तो। इस पृष्ठ पर दो चित्र हैं। पहले चित्र में भूकंप के कारण मकान तहस-नहस हो गए हैं और कुछ लोग और पशु पक्षी इधर से उधर भाग रहे हैं। सब कुछ नष्ट हो गया है। दूसरा चित्र एक घायल महिला का है। महिला के पैर पर प्लास्टर बंधा है। उसके पास एक कुत्ता बैठा है और साथ ही एक पानी का लोटा रखा है। पृष्ठ संख्या 201। बहुत सारे लोगों ने हमारी मदद की। उन्होंने हमारे रहने के लिए तंबू लगवाए। बहुत सारे लोगों ने खाने पीने का सामान भी दिया।
शहर से कुछ इंजीनियर आए। उन्होंने हमें बताया कि अगर हमारे घर खास डिज़ाइन से बनाए जाएँ तो भूकंप से नुकसान कम होगा। इस पृष्ठ पर दो चित्र हैं। पहले चित्र में राहतकर्मी लोगों को खाने पीने का सामान दे रहे हैं। ये सामान ट्रक पर लदा है और साथ ही एक गाय बैठी है और एक कुत्ता भी है। दूसरे चित्र में शहर से आए कुछ इंजीनियर भूकंप पीड़ितों को यह बता रहे हैं कि घर अगर खास डिज़ाइन से बनाए जाएँ तो भूकंप से नुकसान कम से कम होगा। पृष्ठ संख्या 202 हम सबने खूब मेहनत की। हमने फिर से अपना घर बनाया। घर को कांच के टुकड़ों से सजाया। अब हमारा घर रात में हीरे सा चमकता है। यहाँ पर एक चित्र है, जिसमें कुछ पुरुष, महिलाएँ और बच्चे अपने घर को बना रहे हैं और साथ ही घर को अपने-अपने तरीकों से सजा भी रहे हैं। स्रोत, आसपास, कक्षा पाँच NCERT शिक्षक निर्देश, इस पाठ को पढ़ाते समय सहभागियों को भुज में आए भूकंप के बारे में बताया जाना अच्छा होगा। भूकंप से होने वाले प्रभावों पर चर्चा करें। सहभागियों से पूछें कि उन्होंने कभी भूकंप का सामना किया है? क्या-क्या दिक्कतें आईं? जान माल का कितना नुकसान हुआ? आदि। सोचिए और बताइए। प्रश्न एक, आपदा के समय जब लोगों के घर ही नहीं रहे, तब लोगों को किस तरह की मदद, राहत की ज़रूरत पड़ी होगी? प्रश्न दो, सोचिए, अगर आपके यहाँ भूकंप आ जाए तो क्या आपके घर को भी खतरा होगा? यदि हाँ, तो आप कहाँ रहेंगे? पृष्ठ संख्या 203 प्रश्न तीन, भूकंप के समय आप अपने पालतू जानवरों की सुरक्षा तथा देखभाल के लिए क्या करेंगे? प्रश्न चार, क्या आपने अपने जीवन में सूखा, भूकंप, बाढ़ जैसी किसी प्राकृतिक आपदा का सामना किया है? यदि हाँ, तो अपने अनुभव साझा कीजिए। प्रश्न पाँच, क्या आपको लगता है कि इनमें से कुछ आपदाओं के लिए मनुष्य सीधे रूप से जिम्मेदार है?
ऐसी किसी एक आपदा के बारे में साथियों के साथ बातचीत कीजिए। बातचीत में आए मुख्य बिंदुओं को लिखिए। भूकंप आने पर क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? एक, अगर आप घर के अंदर हों तो पहला, ज़मीन पर झुक जाएँ, किसी मज़बूत मेज के नीचे बैठ जाएँ। दो, मेज न हो तो अपने चेहरे और सिर को बाजुओं से ढक लें। तीन, शीशे, खिड़कियों, दरवाजों से दूर रहें। दो, अगर आप घर के बाहर हों तो बिल्डिंग, पेड़ों, स्ट्रीट लाइट, बिजली या टेलीफोन की तारों से दूर रहें। तीन, अगर किसी चलते वाहन में हो तो जितनी जल्दी हो सके सुरक्षा के साथ गाड़ी रोकें तथा गाड़ी में रुके रहें। पृष्ठ संख्या 204। चार, अगर मलबे के नीचे फंसे हों तो पहला, माचिस की तीली न जलाएँ। दूसरा, अपने मुँह को कपड़े से ढकें। तीसरा, किसी पाइप या दीवार को थपथपाएँ ताकि बचाने वाले आपको ढूंढ सकें। भूकंप के समय किसी मज़बूत चीज़ के नीचे छिप जाने को क्यों कहा गया है? यहाँ पर एक चित्र है। इस चित्र में एक मेज के नीचे एक बालक बैठा है और उसने मेज को अपने दोनों हाथों से पकड़ रखा है। आपदा संपर्क सूचना। किसी मुसीबत के समय आपको मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। अपने इलाके में मौजूद पुलिस थाने, दमकल केंद्र और नजदीकी अस्पताल का पता तथा फोन नंबर पता करें। इस जानकारी को लिखें। इस जानकारी को याद भी रखें। यहाँ पर एक तालिका है। इस तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है दमकल केंद्र, नजदीकी अस्पताल, एंबुलेंस और पुलिस थाना। दूसरे भाग में लिखा है पता और तीसरे में लिखा है फोन नंबर। आइए अब हम इस तालिका को पढ़ें। दमकल केंद्र, पता, रिक्त स्थान, फोन नंबर, रिक्त स्थान। नजदीकी अस्पताल, पता, रिक्त स्थान, फोन नंबर, रिक्त स्थान। एंबुलेंस, पता, रिक्त स्थान, फ़ोन नंबर, रिक्त स्थान। पुलिस थाना, पता, रिक्त स्थान, फ़ोन नंबर, रिक्त स्थान। अब आप इस तालिका को स्वयं भरें। पृष्ठ संख्या 205 मेरे शब्द। यहाँ पर एक बड़ा खाली बॉक्स दिया गया है। शिक्षक निर्देश, Musibten kaisee-kaisee विषय को समेटते हुए बातचीत कीजिए। सहभागियों से पूछकर इस विषय से जुड़े तीन चार शब्द लिखिए। ये शब्द उनकी अपनी भाषा के भी हो सकते हैं, जैसे भूकंप के लिए भूडोल आदि। सहभागियों ने जिन आपदाओं को झेला है, उस पर उनसे चर्चा करें और उनके अनुभवों पर पोस्टर या चित्र बनवाएँ। ऑप्शन, सहभागियों ने जिन आपदाओं को झेला है, उस पर उनसे चर्चा करें और उनके अनुभवों पर पोस्टर चित्र बनवाएँ। पृष्ठ संख्या 206 राहत कार्य। अगर एक तंबू में कुल छह लोग रह सकते हैं तो 30 लोगों के लिए कुल कितने तंबू लगाने होंगे? रिक्त स्थान। दुर्घटना में 50 लोग घायल हैं। एक एंबुलेंस में पाँच लोग आ सकते हैं तो घायलों के लिए कितनी एंबुलेंस की ज़रूरत होगी? रिक्त स्थान। धारिता का मापन। लोगों को खाना, पानी की बोतलें तथा दूध के पैकेट भी बांटे गए। पानी की बोतलें विभिन्न आकारों में थीं, कुछ छोटी, कुछ बड़ी, कुछ उनसे बड़ी। सब बोतलों पर उनमें कितना पानी आता है माप लिखा था। यहाँ पर पानी की चार बोतलें हैं। पहले चित्र में दो बोतलें हैं। बड़ी बोतल के नीचे लिखा है एक लीटर और छोटी के नीचे लिखा है 750 मिलीलीटर तीन पाव। दूसरे चित्र में भी दो बोतलें हैं। बड़ी बोतल के नीचे लिखा है 500 मिलीलीटर आधा लीटर और छोटी बोतल के नीचे लिखा है 250 मिलीलीटर पाव। ब्रैकेट में एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर। ब्रैकेट बंद। एक लीटर बोतल को भरने के लिए 500 मिलीलीटर की कितनी बोतलों की आवश्यकता होगी? दो लीटर की बोतल को भरने के लिए 250 मिलीलीटर की कितनी बोतलों की आवश्यकता होगी?
शिक्षक निर्देश। सहभागियों को अलग-अलग माप के बर्तनों, बोतलों की धारिताओं में संबंध खोजने हेतु प्रेरित करें। चर्चा करें कि छोटी धारिता व बड़ी धारिता वाले बर्तन कहाँ देखे हैं। मिलीलीटर और लीटर आयतन धारिता मापने की इकाई है। किसी बर्तन की धारिता यह बताती है कि उस बर्तन में कितना तरल पदार्थ आ सकता है। छोटे बर्तनों की धारिता मिलीलीटर में मापी जाती है और बड़े बर्तनों की धारिता लीटर द्वारा मापी जाती है। एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। पृष्ठ संख्या 207 कैंप में बीमार व्यक्ति को डॉक्टर ने 180 मिलीलीटर दवाई की शीशी दी और प्रतिदिन 20 मिलीलीटर दवाई पीने की सलाह दी। मरीज़ को कितने दिन की दवाई दी गई? यहाँ पर एक चित्र है। इस चित्र में एक महिला डॉक्टर एक महिला मरीज़ को दवाई की शीशी दे रही है। डॉक्टर कहती है, रोज 20 मिलीलीटर दवाई पीनी है। महिला मरीज़ पूछती है, कितने दिन तक? डॉक्टर ने कहा, जब तक दवाई खत्म ना हो जाए। डॉक्टर ने कहा, जब तक दवाई खत्म ना हो जाए। बाढ़ के दौरान एक गाँव में बीमारी फैलने से रोकने के लिए टीकाकरण के लिए टीम भेजी गई। टीम दवाई की 100 मिलीलीटर की 10 शीशियाँ लेकर गई। टीकाकरण में एक व्यक्ति को 5 मिलीलीटर दवाई लगती है। एक लीटर दवाई से कितने लोगों का टीकाकरण किया जा सकता है? इस पृष्ठ पर एक और चित्र है। इस चित्र में एक डॉक्टर एक महिला की जाँच कर, रिपीट। इस चित्र में एक डॉक्टर एक महिला की जाँच कर रहा है और उसके पीछे मरीज़ एक पंक्ति में खड़े हैं।